दिसंबर माह समाप्त होने पर आ गया है और अगला माह जनवरी है और मौजूदा मौसम की बात करें तो मौसम में लगातार पारे में गिरावट आ रही है, कोहरा गिर रहा है, पाला पड़ रहा है, जो कि किसानों की फसलों को नुकसान भी पहुंचा सकता है। उनका कैसे रख रखाव किया जा सके ताकि किसानों को नुकसान ना हो इस मौसम की मार से। तो हम इस समय मौजूद हैं शाहजहांपुर के कृषि विज्ञान केंद्र नियामतपुर में। तो यहाँ पर हमारे साथ इस समय कृषि केंद्र के जो है मौसम वैज्ञानिक हैं रोहित कुमार जी, उनसे जानेंगे कि किस तरीके से फसलों को इस मौसम की मार से बचा बचाया जा सकता है। तो बहुत बहुत स्वागत है रोहित जी पहले तो आपका।
Thank you.
तो रोहित जी, मैं जानना चाहूँगा कि जिस तरीके से लगातार पारे में गिरावट आ रही है, कोहरा गिर रहा है, पाला गिर रहा है, तो गेहूं की फसल है, खासकर बात की जाए अभी गेहूं में सिंचाई हो रही, पहली सिंचाई का वक्त है, किस तरीके से बचाव किया जा सकता है गेहूं की फसल में इस समय कौन से रोग लग सकते हैं इस मौसम की वजह से, जरा उनके बारे में आप बताइए हमें।
सबसे पहले मैं अपने किसान भाइयों को सादर नमन करता हूँ। जैसा कि इस समय सर्दियों का मौसम है तो हमारे जो भी फ़सलें हैं उनमें मौसम से संबंधित कोहरे और पाले का प्रकोप अत्यधिक हो रहा है, जिस जो कि हमारी फ़सलों को बहुत प्रभावित करता है। इस समय हमारे सब्जियों में आलू की फ़सलें, गोभी वर्गीय फ़सलें और दलहन में मसूर, चना इत्यादि फ़सलें बोई गई हैं और इसी के साथ हमारी जो बड़े पैमाने पे गेहूँ की फ़सल उगाई जाती वो भी है। तो हम अपने किसान भाइयों को बताना चाहेंगे कि हमारी जैसे आलू की फ़सल है उस पर और सरसों की फ़सल, राजमा और चना, इन फ़सलों पे पाले का प्रभाव अत्यधिक होता है, जो कि हमारी फ़सलों को बहुत बुरी तरीके से प्रभावित करता है। तो इसके लिए हम अपने किसान भाइयों को कुछ सुझाव देना चाहेंगे। जैसे कि हमारे आलू की फ़सल में झुलसा का प्रकोप अत्यधिक होता है, तो इसके बचाव हेतु तो हमारे किसान भाई मैंकोजेब पचहत्तर परसेंट दवा को दो मिली प्रति लीटर के हिसाब से अपने खेतों में छिड़काव कर सकते हैं, जिससे कि जो हमारी आलू की फ़सल को झुलसा रोग से प्रभाव होता है तो वो कम हो जाए या उससे हम अपनी फ़सल को बचा सकें। और इसी के साथ अब हमारी सरसों की जो फ़सल है उसमें मृदु रोमिल आसिता रोग जो है लगने की काफ़ी संभावनाएँ हैं, जिसके लिए हमारे किसान भाई <clears throat> रिडोमिल एम जेड बहत्तर दवा को जिसकी 800 ग्राम मात्रा को प्रति एकड़ के हिसाब से दो सौ से ढाई सौ लीटर पानी में मिलाकर अपने खेतों में छिड़काव करें।
छिड़काव कर सकते हैं,
हाँ, जिससे कि हम जो मृदुरोमिल आसिता है उस रोग से फसल को प्रभावित होने से बचाया जा सके। और आप सभी ने देखा होगा कि जब हमारा मौसम नम रहता है, ह्यूमिडिटी लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर होती है और दो तीन दिन बदली की संभावनाएँ रहती हैं, तो उस समय माहू कीट का प्रकोप अत्यधिक होता है, जिसका <clears throat> जो कि हमारी फसलों पे चिपक जाता है और फसलों का रस चूस लेता है। तो उसकी रोकथाम हेतु हम किसान भाइयों को उपाय बताएँगे, जो कि इमिडाक्लोप्रिड नाम से एक दवा आती है जो कि मार्केट में मिल जाएगी, उसकी 200 एम एल मात्रा को प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं या उसकी दो एम एल मात्रा को प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोलकर छिड़काव कर सकते हैं। और अब हमारी मसूर की जो फसल है इसमें भी उकठा रोग की समस्याएँ आ रही होंगी, तो उसके लिए थायोफिनेट मिथाइल की 200 ग्राम मात्रा को प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। और हमारी जो मटर की फसल लगी हुई है उसमें रस्ट रस्ट रोग आने की ज़्यादा संभावनाएँ हैं, उसके लिए मैंकोजेब पचहत्तर परसेंट दवा की दो एम एल मात्रा को प्रति लीटर पानी के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं।
छिड़काव करना है।
हाँ,
तो और दूसरा मैं जानना चाहूँगा, जिस तरीके से अब गेहूँ में सिंचाई हो रही है उसको लेकर मौसम क्या कहता है कि सिंचाई कितना पानी लगाना चाहिए या और क्या और क्या प्रबंधन किया जाता है, या कोई कीट की भी संभावना है गेहूँ में इस समय?
इस समय हमारी गेहूँ की फसल जो हमारी अगेती गेहूँ बोया गया था वो लगभग टिलरिंग स्टेज में है, जिसे कहते हैं कि कल्ले निकलने की अवस्था। और जो पछेती मध्यम या पछेती गेहूँ की जो बुआई हुई थी तो उसमें क्राउन रूट इनिशिएशन मतलब ताजमूल अवस्था की प्रक्रिया है तो हाँ चल रही है, जो कि 21 दिन बाद शुरुआत होती है।
चल रही है। जी।
तो हम अपने किसान भाइयों से कहना चाहेंगे कि इस अवस्था पे बुआई से लगभग 21 से 25 दिन पे गेहूँ में सिंचाई बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, जिसमें हम अपने गेहूँ की फसल में बहुत हल्की सिंचाई करते हैं। यदि हम उस अवस्था में ज़्यादा सिंचाई करेंगे, पानी भर के सिंचाई करेंगे तो हमारी फसल जो है प्रभावित होगी, जिससे हाँ नुकसान हो सकता है।
जी। नुकसान हो सकता
तो और इसी के साथ हमारी फसल में इस समय रस्ट, येलो रस्ट जो पीली गिरोही के नाम से जाना जाता है, जो कि नौ सौ तेरह डिग्री, नौ से तेरह डिग्री सेल्सियस तापमान की रेंज पे आता है और उस समय आर्द्रता सत्तर सत्तर परसेंट से ऊपर होती है और पार्टली क्लाउड कंडीशन होती है। तो ये रोग दिसंबर के लास्ट से पंद्रह जनवरी के मध्य में आता है। तो इसमें हमारे गेहूँ की जो ऊपरी पत्तियाँ होती हैं वो पीली हो जाती हैं, ऐसा लगता है कि जैसे झुलस गई हों। हाँ, तो हमारे किसान भाई अपने खेतों में येलो रस्ट की निगरानी करें। यदि किसी किसान भाई के खेत में ये समस्या आती है या आ गई है तो वो
आ गई है। जी। क्या क्या सुझाव आप देना चाहेंगे इसके लिए? जैसे अगर येलो रेस्ट आ जाता है तो उसको क्या, उसके उपाय क्या किए जा सकते हैं उसके?
तो हम किसान अपने किसान भाइयों को सुझाव देना चाहेंगे कि जब येलो रस्ट हमारे खेत में दिखाई दे तो उसके लिए मैंकोजेब दवा पचहत्तर प्रतिशत को दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से अपने खेतों में छिड़काव कर सकते हैं, जिससे कि जो रोग से नुकसान होगा उससे हम अपनी फ़सलों को बचा सकें।
दूसरा मैं आपसे जानना चाहूँगा, मौसम में लगातार गिरावट आ रही है, पशुपालक जो हमारे किसान भाई जो पशुपालन भी करते हैं उनको क्या सुझाव देना चाहेंगे कि पशुओं के रख रखाव के लिए किस तरीके से बेहतर रख रखाव किया जा सके जिससे किसान लाभान्वित हो सके?
हम अपने पशुपालक भाइयों को सुझाव देना चाहेंगे कि इस समय सर्दियों का मौसम चल रहा है और जैसा कि आप सभी देखते हैं कि हमें ठंड लगती है तो उसी प्रकार से हमारे पशुओं को भी ठंड लगती है। तो हमारे पशुपालक भाई अपने किसानों अपने पशुओं को सूखी जगहों पे बंद जगहों पे बांधें और उस उसमें बिछावन की अच्छी व्यवस्था करें और यदि उसमें अत्यधिक नमी हो जाए तो उसको समय समय पे बदलते रहें और सूखी बिछावन बिछाते रहें। और उन पशुओं के खाने पीने में हमारे किसान भाई मिनरल मिक्सचर मतलब खनिज पदार्थ और नमक की मात्रा और उसके साथ साथ गेहूँ की दलिया को मिक्स करके अपने पशुओं को पूरी ठंडक की सीजन भर देते रहें और समय समय पे उन्हें ताज़ा और हल्का गुनगुना पानी पीने को दें, जिससे कि हमारे पशु जो पशु हैं हाँ स्वस्थ रहें और ठंडक से उन्हें बचाया जा सके।
स्वस्थ रहें, पशु जो है स्वस्थ रहें।
यदि ऐसा नहीं करते हैं तो हमारे पशु ठंडक की सीजन में दूध देना कम कर देते हैं और पशु को जब ठंड सताती है तो फिर उसका इलाज भी संभव होता है।
और दूसरा मैं आपसे अंत में ये पूछना चाहूँगा कि आगामी जो एक दो दिन के बीच में मौसम कैसा रहने वाला है, इसको लेकर भी थोड़ा बता दीजिए हमारे किसान भाइयों को।
अगले अगले दो दिनों का जो हमारा मौसम का पूर्वानुमान है, उसमें अगले दो दिन तक तो तापमान में गिरावट की संभावना है। उसके बाद तीसरे दिन से हल्की बदली हो जाएगी, जिससे फिर से तापमान में हल्की वृद्धि होगी। लेकिन इस दौरान जो हमारा मध्यम से हल्के से मध्यम वर्ग का कोहरा भी रहेगा और अगले दो दिन हवाओं की गति जो है लगभग आठ से बारह किलोमीटर प्रति घंटे रहेगी।
तो ये थे हमारे साथ नियामतपुर कृषि विज्ञान केंद्र के मौसम वैज्ञानिक रोहित कुमार जी, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से किसान भाई अपनी फसलों का ध्यान रख सकते हैं, किस तरीके से उनसे कीट प्रबंधन कर सकते हैं और पशुपाल भाइयों को भी उन्होंने बताया कि किस तरीके से अपने पशुओं का रख रखाव करें और ताकि उनके पशु स्वस्थ रहें। तो मैं सिमरनजीत सिंह अपने साथी बलजीत सिंह के साथ इस जानकारी के बाद अगली बार फिर से एक नई जानकारी के साथ किसान भाइयों के साथ उनके अपने प्यारे चैनल mission 24x7 पर फिर से हाजिर होऊंगा।